हमारे टैक्स के पैसे पे पढ़ेंगे, हमारे देश का अन्न खाएंगे, हमारे देश का जल ग्रहण करेंगे, यहाँ पे पढ़ेंगे लिखेंगे, अय्याशियाँ करेंगे, और उसके बाद एक सवाल पूछने पे आप हमारे लोगों को मारेंगे। तो फिर ये हमारा गुडविल छोड़े जो हमको बता रहे हैं भारत का गुडविल खराब हो रहा है, हमारा गुडविल तो गया तेल लेने, हमारा गुडविल इन अफगानों की वजह से नहीं है। ऐसे कीड़े मकोड़ों को यहाँ रखने की जरूरत नहीं है, इन टर्माइट्स को तुरंत निकाला जाए। ये afghanistan में भी आपको मारेंगे, ये बांग्लादेश में भी आपको मारेंगे, ये pakistan में भी आपको मार रहे हैं और आपको हिंदुस्तान में आके भी मार रहे हैं। हमको मारेंगे तो आत्मरक्षा भी हमारा अधिकार है, आप हमें मारेंगे तो हम भी आपको मारेंगे। बल शक्ति का प्रयोग सामने से होगा तो फिर वो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे, फिर वो तुम्हारे बस की नहीं होती है, फिर तुम रोना धोना चालू करते हो। जब कन्वीनियंट होता है तो अरब हो जाते हैं, मजहबी हो जाएंगे, जब कन्वीनियंट होगा तो भारत के संविधान के अंतर्गत आ जाएंगे, जब कन्वीनियंट हो। यार तुम कितने दोगले हो, ये नया भारत है। मोदी जी ने कहा था ना, ये घर में घुस के मारेंगे, तो हम तो घर में घुस के मारना शुरू कर दिया और आप हमारे घर में घुस के हमको मारेंगे और हम बर्दाश्त करेंगे, भूल जाइए। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DO News। अगर Video पसंद आए तो Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो details pin comment, description box और स्क्रीन पे भी फ्लैश करेगी। आप हमें सपोर्ट जरूर करें, आपके सपोर्ट की हमको आवश्यकता है। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, गुजरात यूनिवर्सिटी में दो छात्रों के बीच हुए क्लैश को लेकर सोशल मीडिया पर बवाल मचा हुआ है। इसको हिंदू मुस्लिम रंग देने की कोशिश भी की जा रही है। जो पूरा मामला है वो क्या है और ये किस वजह से सोशल मीडिया पर ट्रेंड हो रहा है, इसको लेकर हम वैभव सर के साथ चर्चा करेंगे। सर नमस्कार।
नमस्कार
सर, एक मामला आया है गुजरात यूनिवर्सिटी से जहां पर नमाज पढ़ने को लेकर विवाद हो गया। अब इसको लेकर के एक लॉबी जो इस्लामिस्ट की है, जो लेफ्टिस्ट की है, वो इसको एकदम ग्लोबलाइज कर रही है। जैसे भारत में बड़ा अत्याचार हो रहा है मुसलमानों के साथ, वो जो उनका पुराना प्रोपेगेंडा है उसको आगे बढ़ा रहे हैं। सर क्या देखते हैं इसको?
देखिए, सबसे पहली बात तो है कि वही पुराने पापी सारे, जुबैर, आरफा, राना, रवीश, ओवैसी, यही सारे इसको उठा रहे हैं ना दुनिया भर में।
हम्म हम्म हम्म
बेसिकली ये दो में दो तीन चीज़ें हैं। कोई भी घटना जब होती है ना उसमें दो तीन चीज़ें देखी जाती हैं। सबसे पहले तो टाइमिंग देखी जाती है कि कब हो रहा है, अभी ही क्यों हो रहा है ये। वो विद्यार्थी यहाँ पे कोई साल भर से पढ़ रहा होगा, कोई दो साल से पढ़ रहा होगा, कोई तीन साल से पढ़ रहा होगा, और भारत में आकर के तो बहुत सारे विदेशी छात्र जो है कितने हज़ारों लाखों की तादाद में पढ़ के जा चुके हैं।
हम्म
तो इस तरह की घटना जो है वो कब होती है? इस तरह की घटना होती है जब चुनाव हो, जब दुनिया में कहीं वैश्विक स्तर पे भारत किसी सम्मेलन या भारत किसी ग्लोबल इवेंट का हिस्सा बन रहा हो। तीसरा कि इसकी वजह से भारत के ऊपर कहीं कोई दबाव डलवाना हो।
यही दो तीन कारण होते हैं, तभी ये घटनाएं होती हैं। अगर भारत में इतनी असहिष्णुता होती इन विदेशी छात्रों को लेकर के, ये जो विदेशी छात्र आते हैं, चाहे वो अफगान हो, चाहे उज़्बेक हो, चाहे अरब हो, चाहे वो अफ्रीकी अफ्रीकी देशों से आते हो, ये घटनाएं बारह महीने नहीं होती ना, दो दो तीन तीन साल नहीं होती। लेकिन जब
एग्जैक्टली, नमाज तो हर शुक्रवार पढ़ते होंगे ये।
भाई हर जुम्मे की नमाज, क्योंकि जुम्मे की नमाज तो एक साथ ही पढ़ते हैं, ठीक है, तब क्यों नहीं हुई आज तक?
हम्म हम्म।
जुम्मा तो हर में हर हफ्ते आता है, ठीक, रमज़ान भी हर साल आता है, तब क्यों नहीं पढ़ते, तब क्यों नहीं हुए?
एग्जैक्टली।
रमज़ान कोई पहला रमज़ान आया है यहाँ पे भारत में?
हर साल आता है
पिछले अफगान स्टूडेंट्स तो यहाँ पे पिछले सोलह सत्रह साल से आ रहे हैं पढ़ने और हमारी सब्सिडी के ऊपर पढ़ते हैं। जो भारतीय टैक्स पेयर है, इनके हमारा हम जो पैसा सरकार को देते हैं, अगर मान लीजिए एक भारतीय छात्र इन विश्वविद्यालयों में, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में अगर किसी कोर्स का मान लीजिए आप बीए करने जा रहे हैं फॉर एग्जांपल, और आप बीए की एक लाख रुपए की फीस देते हैं साल में, संजय राजपूत, और अगर वही अगर कोई अशरफ नाम का बंदा अगर afghanistan से आता है तो उसी की दस हज़ार रुपये फीस देता है, क्योंकि बाकी के नब्बे हज़ार रुपये भारत की सरकार पे करती है उस यूनिवर्सिटी को, वो भारत की सरकार उनको सरकारी यूनिवर्सिटी को देती है। वो पैसे कहाँ से जाते हैं?
हमारे आपकी जेब से।
हमारे आपके टैक्स के पैसे से जा रहे हैं। तो पहली बात तो ये कि ये इस समय क्यों हुआ? जेनेवा में United Nations Human Rights Commission में एक कॉन्फ्रेंस चल रही है जहां पे कश्मीरी मुसलमान गए हुए हैं और वो वहां जाकर के pakistan को एक्सपोज कर रहे हैं। वो वहां पे यूनाइटेड नेशंस में ह्यूमन राइट्स कमीशन में जितने भी बाकी के जो मेंबर कंट्रीज हैं उनको बता रहे हैं कि हमारे साथ pakistan ने पिछले पैंतीस चालीस साल में किया क्या है। कश्मीरी युवाओं के हाथ में जो बंदूकें पकड़ाई हैं, हैंड ग्रेनेड्स पकड़ाई हैं, उनको pakistan ले जाकर के ट्रेन किया है, आतंकवाद के लिए, जिहाद के लिए तैयार किया है, Kashmir वैली के अंदर जिहादी मदरसों को जो है एंडोर्स कराया है, जो जिहादी माइंडसेट की जो लीडरशिप है उसको उभारा है, उनको पैसे दिए, उनको फंडिंग दी है, उनको उनको पर्क्स एंड प्रिविलेजेस दिए हैं दुनिया भर में, उनके बच्चों को अपने यहाँ pakistan में और अमेरिका और इंग्लैंड जैसे देशों में अपने एसेट्स के थ्रू उनको नौकरियां लगवाई हैं और हमारे Kashmir के लोगों का भविष्य बर्बाद किया, हमारे बच्चों को, हमारे लोगों को मरवाया है। ये वहां चल रहा है। उसी समय अचानक से क्या होता है, उसी समय अचानक से एक ट्विटर पे एक कार्टून वायरल होता है, ठीक है, उसका मुद्दा बना दिया जाता है जिसमें ना किसी का नाम लिखा गया, ना, ना किसी को टारगेट किया गया, उसको प्रॉफिट मोहम्मद की शान में गुस्ताखी बता करके अभी दो दिन से वो बवाल चल रहा था। फिर अचानक से ये, अच्छा ये घटना भी क्या हुई है, इस घटना में क्या है कि एक गुजरात यूनिवर्सिटी में कुछ छात्र जो है वो बाहर नमाज पढ़ रहे थे, एक ए ब्लॉक जो जगह है वहां पे नमाज पढ़ रहे थे, वहां पे एक बच्चा एक बच्चा गया, उसने जाकर के वहां पे ये पूछा, उसका हम वीडियो दिखाएंगे अपने व्यूअर्स को कि व्यूअर्स देखें और खुद जज करें वो। और ये वीडियो जुबैर ने अभी तक ट्वीट नहीं किया, ना वो करेगा, ठीक है, दोगला इंसान है, वो क्यों करेगा ट्वीट?
हम्म, ठीक है।
उसने तो अपनी कौम, अपने मास्टर्स, उसके जो हुक्मरान है, उसके जो मालिकान है, जो उसके जो उसको फंडिंग करने वाले लोग हैं, बदकिस्मती से बहुत सारे हिंदू भी फंड करते हैं, मतलब कहते हैं ना जिनको सुसाइडल टेंडेंसीज होती हैं वो लोग इस तरह की हरकतें करते हैं। बहरहाल उसने फिर उस, अगर आप वीडियो देखेंगे तो उस वीडियो में क्या है कि वो बच्चा गया, उस बच्चे ने सिर्फ इतना पूछा कि भाई साहब यार नमाज क्यों पढ़ी जा रही है, ये नमाज पढ़ने की जगह तो नहीं है भाई, नमाज पढ़नी है मस्जिद में जाओ, ये कौन सी जगह है नमाज पढ़ने की? तो इत, इतना पूछने पे एक एक लड़का जो है अफगान, वो उठ के खड़ा होता है, वो आता है और उसको गालियां देते हुए आता है और आते ही सीधा उसको थप्पड़ मारता है। कोई सवाल नहीं, कोई जवाब नहीं, सीधा मारना पीटना उसको शुरू। और वो वीडियो दिखाए अपने व्यूअर्स को हम, देखिए ज़रा।
नमाज क्यों पढ़े थे भाई इधर आइए। नमाज पढ़ती है। पर क्यों क्यों पढ़ते हैं? नमाज पढ़ने की जगह है कोई? बात है यहाँ मस्जिद है, मदरसे है।
ओ भाई ओ भाई।
तो व्यूअर्स ने ये वीडियो देख लिया। अब आप मुझे बताइए, सिर्फ ये पूछने भाई यार नमाज क्यों हो रही है, आप किसी को मारेंगे? आप हमारे देश में आएंगे, हमारे टैक्स के पैसे पे पढ़ेंगे, हमारे देश का अन्न खाएंगे, हमारे देश का जल ग्रहण करेंगे, यहाँ पे पढ़ेंगे लिखेंगे अय्याशियाँ करेंगे, और उसके बाद एक सवाल पूछने पे आप हमारे लोगों को मारेंगे? मतलब हमारे टुकड़ों पे पलने वाले हमको मार रहे हैं हमारे देश में आके। pakistan ने इनको जो मार के निकाला है सत्रह लाख अफगानों को, तो उनके साथ तो फिर हिंदुस्तान के लोग खड़े होंगे जो विरोध कर रहे थे हिंदुस्तान में लोग कि भाई गलत हो रहा है, नहीं निकाला जाना चाहिए इस तरह से लोगों को, क्योंकि उनमें बहुत सारे लोग हैं जो चालीस साल से पचास साल से वहाँ रह रहे थे, और वहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनकी उम्र पैंतीस साल चालीस साल हो गई है, वो पैदा ही pakistan में हुए। उन्होंने ना कभी जलालाबाद देखा है, ना उन्होंने कभी हेरात देखा है, ना उन्होंने कभी कोई afghanistan का कोई शहर देखा है। वो पैदा ही pakistan में हुए, ना वो दरी बोलते हैं ना पश्तो बोलते हैं, वो कोई भी भाषा जो afghanistan में बोली जाती है वो नहीं बोलते, वो उर्दू बोलते हैं। तो उनको वापस भेज दिया वहां से उठा के। तो अगर इस तरह की हरकतें करेंगे तो फिर ये हमारा गुडविल छोड़े जो हमको बता रहे हैं भारत का गुडविल खराब हो रहा है, हमारा गुडविल तो गया तेल लेने। हमारा गुडविल इन अफगानों की वजह से नहीं है, हमारा गुडविल पाँच हज़ार साल से इस पूरी दुनिया को पता है। हमने इस देश दुनिया को गणित से लेकर के, चिकित्सा से लेकर के, शांति से लेकर के, धर्म से लेकर के, आध्यात्म से लेकर के, हर एक चीज़ में हमने इस दुनिया को बहुत कुछ दिया है। हमने इस देश को अर्थशास्त्र दिया है, हमने इस दुनिया को गणित का ज्ञान दिया है। हमारी हमारी चिंता छोड़े, हमारा गुडविल, अपने गुडविल का सोचें कि pakistan तो आपको मार के भगा ही रहा था, हिंदुस्तान में जो रही सही गुडविल थी वो भी आपने जो है कि लीप पोत के बराबर कर रहे हैं, आप मार रहे हैं हमारे लोगों को। तो मैं तो भारत सरकार से मांग करूंगा, सबसे पहले तो चलिए ठीक है, आपको कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई करनी है भारतीय छात्रों के खिलाफ, भाई जिन्होंने वहां पे पहुंच करके फिर बाद में उस हमले का जवाब दिया, वहां पे जो है उनकी गाड़ियां तोड़ी या उनको मारा, उनके खिलाफ आपको जो अनुशासनात्मक कार्रवाई करनी है वो आप करें, लेकिन इन अफगानों को और इन अफ्रीकी विद्यार्थियों को इनको सबसे पहले डिपोर्ट करें। ये इस लायक ही नहीं है कि हमारे देश में रहे। सवाल पूछने में मार रहे हैं भाई। उसने पूछा कि क्यों पढ़ी जा रही है, वो आता बताता कि भाई हमने परमिशन ली है,
और वो उनसे बात भी नहीं कर रहा था, वो जो स्टूडेंट था तो वो गार्ड से बात कर रहा था, उनसे रिक्वेस्ट कर रहा था हटाइए।
वो उससे बात, वो तो गार्ड से बात कर रहा था, ठीक भाई आप उससे बात करते, आप आप आए, आप उससे पूछते भाई साहब क्या प्रॉब्लम है, बोलता भाई यहाँ क्यों नमाज पढ़ रहे हो, यही तो पूछ रहा था।
हम्म।
आप उसको बताते कि भाई हमने परमिशन ली है, या ये हमारा ये फला कैंपस है, हमारे पास ये लेटर है, हमारे पास जो ऑथोराइजेशन है, इसलिए हम पढ़ रहे हैं। चला जाता वो।
बस इतना पूछा कि क्यों पढ़ी जा रही है और आपने आकर के उसको जो गालियां दे करके उसको मारना पीटना शुरू कर दिया। तो ऐसे ऐसे कीड़े मकोड़ों को यहाँ रखने की जरूरत नहीं है, इन टर्माइट्स को तुरंत निकाला जाए। और ये जो सारे के सारे ये जो वामपंथी और ये सारे रवीश कुमार, आरफा और राणा और अब अरविंद केजरीवाल और ये ओवैसी, ये सारे के सारे जो कल तक, अभी कल तक हमने अभी परसों वीडियो डाला था ना, परसों तक ये कह रहे थे कि ये पाकिस्तानी जो हिंदू शरणार्थी हैं, ये जो यहाँ आए हुए हैं, इनको पाकिस्तानी आतंकवादी घुसपैठिए और इनको गालियां दे रहे थे और इनको निकालने की बात कर रहे थे।
हम्म हम्म।
आज इन अफगानों के साथ उठे खड़े हो गए,
वो इनके सगे हैं,
वो इनके सगे हैं जो afghanistan से आ रहे हैं, जो उज्बेकिस्तान से आ रहे हैं। तो बाबर भी तो उज्बेकिस्तान से आया था, तो था ना इनका बाप।
मानते तो हैं।
बाबर के साथ भी खड़े थे और बाबर की जो नाजायज औलादें हैं उनके साथ भी खड़े हैं। तो इस देश के हिंदू समाज को समझना चाहिए ना कि आप देख लीजिए, सिर्फ 48 घंटे भी नहीं बीते हमारे पिछले वीडियो में और इस वीडियो में,
और दोहरा चरित्र सामने आ गया इनका।
पाकिस्तानी हिंदू जो दबा कुचला पीड़ित शोषित, मतलब उसका बलात्कार हो रहा है वहां पे, उसकी जमीनों पे कब्जे हो रहे हैं, उसकी दुकानें जलाई जा रही हैं, उसके घर कब्जे किए जा रहे हैं, वो इनके लिए घुसपैठी है, वो उनके लिए आतंकवादी हैं। और ये जो अफगान जो आकर के यहाँ पे हिंदू विद्यार्थियों को मार रहे हैं, हमारे अपने लोगों को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, वो इनके सगे हो गए। उनके लिए ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशंस को टैग किया जा रहा है कि देखें भारत में मुसलमानों के साथ क्या ज्यादती हो रही है। ये बेसिकली हमारे लोगों को समझना चाहिए और भारत की सरकार को सबसे पहले इनको डिपोर्ट करना चाहिए। और इनका जो दोगलापन है ये खुद ही एक्सपोज कर रहे हैं। हम अगर न देखना चाहें तो वो हमारी मर्जी है। कहते हैं ना प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, जो प्रत्यक्ष दिख रहा है कम से कम यार उसको तो मानो, उस पर तो भरोसा करो। 48 घंटे के अंदर खुद को एक्सपोज किया इन्होंने। जुबैर तो बांग्लादेशियों के साथ भी खड़ा है, रोहिंग्याओं के साथ भी खड़ा है, वो सारे घुसपैठियों के साथ खड़ा है और इन अफगान, उज्बेक और अफ्रीकी मुसलमानों के साथ भी खड़ा है। मुझे तो शिकायत वही है कि आपका केजरीवाल किसके साथ खड़ा है, आपकी ममता बनर्जी किसके साथ खड़ी है, आपकी ये जो शिवसेना है वो किसके साथ खड़ी है, आपके ये डीएमके वाले किसके साथ खड़े हैं, ये जो इंडिया अलायंस के बाकी के मेंबर है शरद पवार किसके साथ खड़ा है। आप अपनी आंखें कब खोलेंगे? वो तो उनके साथ खड़े हैं। और मैं भारत सरकार से मांग करता हूं, अगर इन विदेशी छात्रों को नहीं भारत से डिपोर्ट किया गया तो ये बहुत गलत मैसेज भेजा जाएगा कि हम हिंदुस्तान में जा सकते हैं, वहां रह सकते हैं, वहां लोगों को मार सकते हैं, इनके खर्चे पे पढ़ सकते हैं, इनके खर्चे पे खा सकते हैं, उसके बाद भी सरकार हमारे साथ खड़ी होगी और हमें डिपोर्ट नहीं करेगी और उससे कोई कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होंगे। हम जिसको चाहेंगे उसको मारेंगे, जितना चाहेंगे उतना मारेंगे। ये सब बहुत गलत संदेश जाएगा। दूसरी बात संजय, इसमें तो बहुत बड़ी देखने वाली, आप सोचिए, ये afghanistan में भी आपको मारेंगे, ये बांग्लादेश में भी आपको मारेंगे, ये pakistan में भी आपको मार रहे हैं और आपको हिंदुस्तान में आके भी मार रहे हैं, और उसके बाद विक्टिम भी खुद बन रहे हैं और इनको विक्टिम बनाने वाले भी आपके अपने फेलो कंट्रीमैन हैं।
आपके अपने देश के लोग हैं। ये केजरीवाल, ये ओवैसी, जुबैर, ये कैसे भी हो, आपके ही देश के नागरिक है ना। तो हमको समझना चाहिए कि नहीं समझना चाहिए? और जो भारत का मुसलमान आज मजहब के नाम पे इनको सपोर्ट कर रहा है, वो भी सोचे कि इन्होंने ये सारी वारदातें आपके साथ भी डालनी है, ये सारी हरकतें आपके साथ भी होंगी। इस मुगालते में ना रहे कि ये सिर्फ हिंदुओं के साथ होगा। जब मुगल आए थे ना, या ये तो सारे तुर्की थे, इन्होंने जितनी जातियां हिंदुओं के साथ की हैं उतनी आपके साथ भी की हैं। बेटियां आपकी भी उठा के लेके गए हैं, बलात्कार आपके भी हुए हैं, बस आपके इतिहास के पन्नों से उनको मिटा दिया गया। जरा खोल के पढ़ें, जब लाहौर में जब सरों के मीनार बनाए गए थे तो उसमें सारे हिंदुओं के ही मीनार थे क्या? आपके भी थे। तो मजहब के नाम पे, धर्म के नाम पे आज बड़ा मजा आ रहा है कि एक हिंदू को उठा और उसने उठ करके जो है हिंदू को थप्पड़ मार दिया, जो आपका उम्मती अफगान मुसलमान था, तो वो एक दिन आपको भी मारेगा। ऐसे उम्मत उम्मत कुछ नहीं होती। अगर उम्मत होती तो सत्रह लाख अफगान pakistan से ना भगाए गए होते। उम्मत होती तो मिस्र ने फिलिस्तीनियों के खिलाफ अपने यहाँ दीवार ना खड़ी कर दी होती बॉर्डर पे कि एक भी घुसने ना पाए। उम्मत होती तो ये फिलिस्तीनी को जो ये एड पहुंच रही है ना, ये एड अमेरिका और यूरोपियन यूनियन से ना आ रही होती, जॉर्डन, कतर, ओमान, सऊदी अरब यूएई बगल में है, वहां से जा रही होती एड, वहां से एक पैसे की एड नहीं जाती। उनको कोई अपने यहाँ शरण नहीं देता। उम्मत उम्मत कुछ नहीं है, अपने भले के बारे में सोचें। और इनका तो बहुत मन बढ़ गया है, लेकिन मैं हिंसा को सपोर्ट नहीं करता हूँ, लेकिन अगर आप हमारे ऊपर मारेंगे, हमको मारेंगे तो आत्मरक्षा भी हमारा अधिकार है। आप हमें मारेंगे तो हम भी आपको मारेंगे। आप ये गलतफहमी निकाल लीजिए अपने दिमाग से कि आप हमें मारेंगे और हम हाथ पे हाथ डाल के रखेंगे, वो समय जा चुका है। सत्तर साल में कांग्रेस ने इस देश के हिंदुओं को ब्रेन वॉश कर करके जो नपुंसक बनाया था, जो कायर बनाया था ना, वो दौर खत्म हो चुका है। वो गुजरात के दंगों को जो भी था वो उसको लोग कंडेम करते हैं, ठीक है, हम भी कंडेम करते हैं कि भाई नहीं होना चाहिए, दंगा नहीं होना चाहिए, लेकिन याद रखिए वो बेसिकली हिंदुओं का सब्र का बांध टूटा था कि आपकी मनमानी पिछले सत्तर अस्सी साल से वो झेल रहा था। खिलाफत की मूवमेंट जब शुरू हुई, पहली खिलाफ वर्ल्ड वॉर वन में, तो उस खिलाफत की मूवमेंट से आपकी मनमानियां ये देश झेल रहा था। उन्नीस सौ ग्यारह से आपकी मनमानियां झेल रहा है। तब जाकर के जब आपने गोधरा में जब राम भक्तों को जिंदा जलाया ट्रेन में, तब उनका बस हो गया था कि अब बस हो गया है, अब नहीं बर्दाश्त करेंगे। तो उसके जवाब में जो कार्रवाई हुई थी उसका रोना आज तक रो रहे हैं। तो किसी को इतना ना तंग करें कि उसके गले तक पानी आ जाए। जब गले तक पानी आ जाता है ना तो फिर इंसान फिर कहता है मरता क्या ना करता। तो मरता क्या ना करता की पोजीशन में लाने का प्रयास ना करें, क्योंकि मरता क्या ना करता की जब परिस्थिति आती है तो विक्टिम आप होंगे और पूरी दुनिया में रोएंगे गा गा करके, गले में ढोल डाल के पूरी दुनिया में घूमेंगे कि हमारे साथ देखो जाती हो गई, हमारे साथ देखो जुल्म हो गया।
ऐसे वो तो ऐसे ही घूमते हैं।
ठीक है, नहीं अभी अभी नहीं घूम रहे हैं।
गोधरा जब जलाया था, गोधरा में जब ट्रेन जलाई थी राम भक्तों की, उनको जिंदा जलाया था, तो उसके बाद बहुत चैंपियन बने हुए थे। उसके बाद जब जवाबी कार्रवाई हुई तो पंद्रह साल तक रोते रहे घूम घूम के।
ये
मोदी प्रधान उसमें वो गुजरात के मुख्यमंत्री होते न होते, कोई भी मुख्यमंत्री होना होता, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। वो जो हुआ था वो होना ही था, वो इनएविटेबल था। ये आप लिख करके रख लीजिए, क्योंकि जब इंसान के सब्र का बांध टूटता है ना, तो फिर वो अपने आप में नहीं होता। फिर वो ये नहीं देखता कि मुख्यमंत्री कौन है, प्रधानमंत्री कौन है, सामने पुलिस है कि सामने सीआरपीएफ है। फिर वो जो करता है वो करता है। फिर वो
सेम यही इन्होंने अभी इसमें किया, फ़िलिस्तीन में जब हमास के आतंकी घुस के इजरायलियों को मार रही उनके त्यौहार पे, तो ये बड़ा खुश हो रहे थे ऑल ओवर वर्ल्ड में, और जब उसने फिर रिटेलिएट किया तो फिर ये मेक मेकअप कर करके जो है दुनिया में बच्चों को आगे करके फ़ोटो दिखा रहे हैं सबको।
हाँ तो चंदा मांगना शुरू कर दी, ठीक है, और और चंदा मांगना शुरू कर दिया।
<laughs>
बेसिकली क्या है, ये एक चंदा इंडस्ट्री है। चंदा इंडस्ट्री क्या है कि भाई दंगा हो, जैसे दंगा होगा तो जुबैर अपना डोनेशन चालू कर देगा। हाँ, ट्विटर पे तुरंत ट्रेंड, हमें डोनेशन दें, हमें डोनेशन दें, हम फैक्ट चेक कर रहे हैं, हम फैक्ट चेक कर रहे हैं।
अब जैसे बोला फैक्ट चेक, तो पिछले एक एक डेढ़ महीने में ही जुबैर का देखो, एक तो वो उसने सपोर्ट किया कि वो pakistan जिंदाबाद नहीं बोला था, वो उसका झूठ निकला, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पे भी उसको ट्वीट अपना डिलीट करना पड़ा। और इस मामले में गुजरात यूनिवर्सिटी मामले में भी उसने बोला कि वो सांप्रदायिक नारा लगवाने का प्रयास कर रहे थे, वो भी फेक न्यूज़ निकली। तो फेक न्यूज़ का ये पैसा लोग इसको देते हैं।
भाई हिंस, आप हिंसा करेंगे, आप झूठ बोलेंगे, आप फ्रॉड करेंगे, करिए ना यार, आपको कोई हम हम आपको समझा ही सकते हैं ना। बाकी जो उसकी कीमत होगी, जो कॉस्ट होगी, वो तो आप खुद ही चुकाएंगे। भाई आपको कोई प्रॉब्लम है, मान लीजिए आपको लंग कैंसर है, भगवान न करे आपको लंग कैंसर हो या किसी को भी लंग कैंसर है, उसको आप समझाएंगे भाई सिगरेट मत पिया करो, तुमको लंग कैंसर है, तुम सिगरेट पी रहे हो मर जाओगे, इसकी दिक्कत होगी तुम्हें, समझा करो। सामने वाला फिर भी उसके बाद भी पिए तो उसकी कॉस्ट वो खुद पे करेगा ना। हम समझा रहे हैं कि भाई ये मत करो, हिंसा मत करो, लोगों को, हमारे लोगों को मारो पीटो मत, गाली गलौज मत करो, डिक्टेट मत करो, स्ट्रीट पावर मत दिखाओ, सड़कों पे निकल करके जो है जो स्ट्रीट स्ट्रेंथ होती है, बल शक्ति का प्रयोग मत करो, क्योंकि जब बल शक्ति का प्रयोग सामने से होगा तो फिर वो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे, फिर वो तुम्हारे बस की नहीं होती है, फिर तुम रोना धोना चालू करते हो, फिर दुनिया में घूमना चालू करते हो। तो ये मत करो। नहीं समझ आ रही है, ठीक है, कर ले, कर ले, पास्ट में देख चुके हैं ना, उसका प्राइस पे कर चुके हैं, फिर पे कर लेंगे। ये आपकी इच्छा है, वो समझाना हमारा काम है, समझना नहीं समझना आपका काम है। दुनिया भर में आप मुझे बताएं, ये वही लोग हैं जब इनसे कहा जाता है कि भाई सऊदी अरब में तो मस्जिदें तोड़ दी जाती हैं फ्लाईओवर बनाने के लिए, सऊदी अरब में तो जहां प्रॉफिट मोहम्मद नमाज पढ़ते थे वो उस मस्जिद को जो है तोड़ दिया गया फ्लाईओवर बनाने के लिए, वहां तो पब्लिक टॉयलेट बनाने के लिए मस्जिदें तोड़ी गई हैं।
तो भारत में भी कोई मस्जिद क्यों नहीं तोड़ी जा सकती या मस्जिद क्यों नहीं रिप्लेस की जा सकती? तो यही सारे क्या कहते हैं, हमको अरब से क्या लेना देना, हम भारतीय मुसलमान हैं, हम भारत के संविधान पे चलते हैं, हमको भारत का संविधान ही अधिकार देता है, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो है वो हमारा है, हमारे संविधान का हिस्सा है, तब संविधान आ जाता है। जरा सा नबी के बारे में कोई कुछ बात कर दे, बिना नाम लिए ही कोई फोटो डाल दे, तो तुरंत मनसब नबीयन फक्तुलुहु, ठीक है, behead anybody who you know criticises the prophet. नबी के बारे में या प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में कोई कुछ भी बोले उसकी गर्दन काट दो, तो मनसब नबीयन फक्तुलुहु का जो तुरंत नारा लगना शुरू हो जाता है भारत में। तो जब कन्वीनियंट होता है तो अरब हो जाते हैं, मजहबी हो जाएंगे, जब कन्वीनियंट होगा तो भारत के संविधान के अंतर्गत आ जाएंगे, जब कन्वीनियंट हो। यार तुम कितने दोगले हो, मतलब कोई दीन ईमान कैरेक्टर कुछ है या नहीं है? या तो सेक्युलर बन जाओ, बोलो कि हम सेक्युलर हैं, हम भारत के संविधान को मानते हैं, या तो मजहबी बन जाओ कि नहीं हम जो हमारा अरबी सभ्यता है, जो हमारा अरबी मजहब है, हम उसको मानते हैं। मतलब कभी कूद के तुम इधर, कभी कूद के उधर। जब संविधान की बात करो तो मुसलमान हो जाओगे, जब इस्लाम की बात करो तो संविधान के पास चले जाओगे। कहते हैं हमको, ये ओवैसी ने तो कैमरे पे डेढ़ सौ बार बोला हुआ है कि हमको सऊदी अरब से क्या लेना देना, मैं भारत का मुसलमान हूं।
हम्म।
और जब नबी की बात आती है, जब मजहब की बात आती है, तो फिर तुरंत मन सब नबी फख्तुलू चालू हो जाता है
और ये सबसे बड़ी चीज़ कि ये खुद ही तय करते हैं कि कब उनका अपमान हुआ, कब उनका सम्मान हुआ, खुद ही तय करते हैं। इनको किसी की गवाही की, किसी को जिसका मन है उसके ऊपर ब्लेम कर दिया कि उन्होंने अपमान किया है।
और उसके पीछे एक टारगेट लिस्ट वो लगा दी।
हम्म हम्म पूरी लॉबी आदमी सोशल लाइफ उसकी ख़त्म हो जाती है जिसके पीछे पड़ जाते हैं। नुपुर शर्मा तो एग्जाम्पल है ना।
तो मैं आपको क्या कहा था, मैंने कहा था कि इनको एक नुपुर शर्मा नहीं चाहिए, इनको इस देश में हजारों लाखों नुपुर शर्मा चाहिए और ये बनाते रहेंगे, क्योंकि आपको बैकफुट पे रखना है, आपको दबा के रखना है।
अच्छा, नबी का अपमान का शगुफा इसलिए छोड़ते हैं क्योंकि जो मुस्लिम कंट्रीज हैं उनका सपोर्ट मिल जाता है, क्योंकि नबी पे नाम पे तो सारे एक हो जाते हैं।
यार देखिए मैं आपको बताऊं, जो मुस्लिम कंट्रीज है ना, उनकी जो लीडरशिप है ना, वो इनको जानती है, इनकी मक्कारियों को जानती है। मुस्लिम कंट्रीज की जो लीडरशिप है ना, उनको पता है कि ये सारे के सारे जो है मुस्लिम ब्रदरहुड के, यानी इख्वानुल मुस्लिमीन के जो है ये सारे पिट्ठू हैं, उनके पाले हुए कुत्ते हैं ये, उनको पता है, वो नहीं करते। लेकिन क्या है कि इनका पेनिट्रेशन, इनकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी जो है वो सोशल मीडिया के थ्रू, बाकी माध्यम के जरिए जो है वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है उनमें पेनिट्रेट करती है, उनमें जाती है, ठीक है।
हम्म हम्म जो रेडिकल्स हैं वहाँ के।
और फिर वहाँ का जो लोकल रेडिकल एलिमेंट है, फिर वो उसको जो है वो बढ़ा चढ़ा करके अपनी अरबी लोगों के बीच में प्रेजेंट करता है और वो उनको ये बताता है कि देखो ये जो तुम्हारा शेख है या जो तुम्हारा जो अमीर है तुम्हारे इस राज्य का, इस देश का, इस मुल्क का, ये जो है इस रियासत का जो अमीर है, ये उन लोगों के साथ खड़ा है जो नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं, जो मुसलमानों को मारते हैं, जो मुसलमानों के ऊपर जुल्म और बर्बरियत करते हैं।
हम्म
तो उठ जाओ, खड़े हो जाओ, उनके खिलाफ बगावत करो। तो उससे बचने के लिए फिर ये भारतीय सरकार को कहते हैं कि भाई साहब यार कुछ कार्रवाई वारवाई कर दो इनके खिलाफ, ताकि हमारे यहाँ हम पैसिफाई कर सकें कि भाई देखो सरकार ने वहाँ कार्रवाई कर दी है इसके खिलाफ। वो सही हो गलत हो, वो अपनी कुर्सी बचाते हैं वहाँ फिर, क्योंकि अगर वो ये नहीं करेंगे तो ये मुस्लिम ब्रदरहुड वाले तख्ता पलट, ये तो इनको तो चाहिए तख्ता पलट हो, तभी तो वो मुस्लिम ब्रदरहुड वाले जो है इनको पाल के रखते हैं भारत में, इन इंटेलेक्चुअल्स को अमेरिका में, इंग्लैंड में, ये और ये सारे के सारे मुस्लिम ब्रदरहुड वाले चलाता कौन है? यही CIA, यही MI6, यही सारी इंटेलिजेंस एजेंसी चलाती है इनको। क्योंकि कोई भी मुस्लिम ब्रदरहुड वाला जो है वो आपको अरब देशों में बैठा हुआ नहीं मिलेगा लीडर। वो सारे कहाँ बैठे होते हैं? वो अरब में सिर्फ एक देश है, कतर, ठीक है, जो कि CIA का सबसे बड़ा बेस है पूरे मिडिल ईस्ट में, वहां पे रहते हैं वो। या तो फिर वो लंदन में रहेंगे, या वो अमेरिका में रहेंगे, या ये जो फाइव आइज कंट्रीज है यहाँ रहेंगे, इसके अलावा कहीं नहीं रहते वो। अरब देशों में तो रह नहीं सकते, बिकॉज जो अरब शेख हैं या जो अरब में जो अमीर हैं या वहाँ के जो प्रेसिडेंट्स हैं, वो उनको बर्दाश्त, वो तो उनको अगले दिन फांसी दे दें इन मुस्लिम ब्रदरहुड वालों को, तो वहाँ नहीं रहते। तो जब अमेरिका को या यूके को या pakistan को, इन देशों को जब आपके आर्म ट्विस्ट करनी होती है ना, इनके पास सबसे आसान तरीका है, ये मुस्लिम ब्रदरहुड वालों को छोड़ देते हैं आपके पीछे, और मुस्लिम ब्रदरहुड वाले फिर अचानक से आप देखेंगे कि इस देश में जो है एक बड़ी सी मूवमेंट शुरू हो जाएगी, शाहीन बाग जैसी, नुपुर शर्मा के बाद जो दंगे हुए, वो एक स्टेटमेंट, उससे यार दस गुना ज़्यादा वायलेंट, उससे दस गुना ज़्यादा प्रोवोकेटिव बातें इस देश के चैनल्स पे होती रही हैं, आज नहीं हो रही हैं, उससे पहले भी हुई और उसके बाद भी डेढ़ सौ बार हो चुकी हैं।
होती हैं। हम्म
लेकिन उस समय नुपुर शर्मा को पिन करना था, उस समय यूक्रेन की वॉर चल रही थी और इंडिया जो है वो रशिया से तेल ले रहा था, नहीं मान रहा था। तो अमेरिका ने डिसाइड किया, अच्छा बेटा तुम तुम रशिया से तेल लोगे, बताते हैं तुम्हें, लगाओ जरा मुस्लिम ब्रदरहुड वालों को उनके पीछे। लगा दिया उन्होंने, जुबैर ने फट से ट्वीट कर दिया, जुबैर ने ट्वीट कर दिया और फिर अचानक से सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, हर जगह जो एल्गोरिदम है उसको एंडोर्स करने लग गया लोगों के पेज पे, खासतौर पर मुसलमानों के बीच में। और अचानक सारे ट्वीट करना शुरू किया, वो ट्रेंड में नंबर वन पे, ठीक है, अरेस्ट नुपुर शर्मा, अरेस्ट नुपुर शर्मा। और फिर कतर में जो है अचानक से बॉयकॉट शुरू होना शुरू हो गया जो है इंडियन प्रोडक्ट्स का, कि भाई इंडियन प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट किया जाए।
हम्म हम्म।
अरब आवाम से अपीलें होने लग गई कि जो भारतीय प्रोडक्ट्स आ रहे हैं मार्केट में इनको जो है बॉयकॉट किया जाए। ये सारा तमाशा शुरू हो गया। तो ये पूरा इकोसिस्टम है। अब आप यूएनएचआरसी में, United Nations Human Rights Commission में, अब आपके कश्मीरी जो जाकर के pakistan को एक्सपोज कर रहे हैं, जो वेस्टर्न इंटरफेरेंस है इंडियन अफेयर्स में उसको एक्सपोज कर रहे हैं, तो उन्होंने ये शुरू करा दिया लो कर लो जो करना है। यार दो छात्र थे, आप चलो उसने जो गलत किया, इसने किया, यूनिवर्सिटी डिसाइड करती किसी गलती से किसकी नहीं, उनके खिलाफ कार्रवाई करती, किसी को रेस्ट्रिकेट करती, किसी को सस्पेंड करती कुछ दिन के लिए, वो यूनिवर्सिटी के ऊपर था। इस तरह से तो यार कानपुर यूनिवर्सिटी चले जाओ, बीएचयू चले जाओ, काशी विद्यापीठ चले जाओ, या दिल्ली विश्वविद्यालय में चले जाओ, रोज इस तरह के डेढ़ सौ झगड़े होते हैं, ठीक है।
रोज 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 ही होते हैं इस तरह क्लास। हाँ हाँ।
और छात्र राजनीति तो होती ही झगड़ों पे है, और छोटी छोटी बातों पे झगड़े हो जाते हैं।
डेफिनेटली।
कैंटीन में बिल के नाम पे हो जाएगा, चाय के ऊपर झगड़े हो जाते हैं, बीस पच्चीस लोग आपस में लड़ जाते हैं। तो लेकिन क्या उसके ऊपर कोई इंटरनेशनल अप्रोर हो जाता है? ट्विटर पे ट्रेंड बन जाते हैं, फंडिंग शुरू हो जाती है। ये कैसे हो गया? ये कराया जाता है, ये ऑर्गेनिकली नहीं होता। हमको ये समझना पड़ेगा कि हम इस देश को में क्या चाहते हैं। ये तमाशा चलता रहे इसी तरीके से, जुबैर जैसे लोग और ये रवीश जैसे लोग और आरफा, ये हमको ओवैसी जैसे लोग और ये सारे इनके जितने ग्रुप्स हैं मुस्लिम ब्रदरहुड के जितने भी ये टट्टू यहाँ पे कुत्ते बिल्ले घूम रहे हैं, ये हमको ऐसे ही ब्लैकमेल करते रहे। हम चाहते हैं ये क्या ये देश ब्लैकमेलिंग पे चलेगा कि जब देखो तब चौबीस घंटे हमारी कनपट्टी में बंदूक लेके बैठे हुए हैं कि ये करो नहीं तो अभी हम ये कर देंगे, ये करो नहीं तो अभी हम फायर कर देंगे। मतलब कब तक चलेगा ये ब्लैकमेलिंग?
अच्छा दूसरी चीज़ सर, जैसे मान लो ठीक है, एक हुआ, एक क्लैश हुआ, जिन्होंने तोड़ फोड़ की गाड़ियों में, जो हिंदू स्टूडेंट्स थे उनके खिलाफ पुलिस ने एफआईआर की, उनकी तलाश में टीमें दबिश दे रही हैं, उनकी पहचान की जा रही। और किस तरह का न्याय चाहिए इनको कि उसको ट्रेन कर रहे हैं कि भाई इतना अत्याचार हो रहा है, मतलब गला काट दें उनका,
ये जो अफगान था जिसने मारा सबसे पहले, जिसने प्रोवोक किया, जिसने मारा, उसको डिपोर्ट कर दिया है, उसके खिलाफ कार्रवाई हुई, तो शर्म आनी चाहिए ना सबको।
उसके नथिंग।
वो आपके देश में आया, आपके खर्चे पे पल रहा है, आपके खर्चे पे खा रहा है, आपके खर्चे पे रह रहा है, सब कुछ कर रहा है और आप ही के लोगों को मार रहा है, उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है। जो उसके खिलाफ आवाज, जो विक्टिम है, जो मार खा रहा है, उसके खिलाफ पुलिस दबिश दे रही है। धन्य हो प्रभु, धन्य हो इस देश का कानून। होते रहिए ब्लैकमेल ऐसे ही।
ये हम ही मारेंगे, मा, वो डायलॉग है ना कि हम ही मारेंगे हम ही बचाएंगे भी, सलमान खान का।
हाँ हाँ, इस शर्म की बात है ना, जो हम हमारे जो देश में रहने वाले लोग हैं उनको शर्म करनी चाहिए कि हम किस तरह का बनाना रिपब्लिक बनते जा रहे हैं।
और सबसे बड़ी चीज़ सर क्या है ना, ये जो अपने यहाँ सहनशीलता है कि मतलब इनको करने दिया गया, तो उस चीज़ को इन्होंने अधिकार बना लिया कि जैसे सड़कों पे नमाज़ करते रहे, कहीं भी नमाज़ कर पढ़ते रहे, तो किसी ने कभी एतराज़ नहीं किया। तो अभी इनको लगता है कि नहीं हमारा हक है। तो अब आज अगर उस चीज़ का विरोध होता है तो उनको लगता है अरे हमारा हक छीना जा रहा है, मुसलमानों के अधिकार छीने जा रहे हैं। ये मेंटेलिटी इनकी कैसे जाएगी?
हम चाहते हैं कि हम पैसा देने को हम तैयार हैं, खर्च हम देंगे जाने और आने का, और जुबैर को, आरफा को, राना अयूब को, तीनों को आने जाने का टिकट मेरी तरफ से, वहां रहने का खर्चा भी मेरा। जाए और सऊदी अरब में, यूएई में, कतर में, कुवैत में, ओमान में, कोई भी देश चूज कर ले वेस्ट एशिया का, जिसको ये मिडिल ईस्ट कहते हैं, वहां का कोई भी देश चूज, चूज कर ले और वहां पे मुझे सड़क पे नमाज पढ़ के दिखाए, जाए, खर्च मेरा, सड़क पे पढ़नी है।
सड़क पर छोड़ दिए, शॉपिंग मॉल में पढ़ के दिखाएं,
जुर्माना लगेगा वो भी आप पे करेंगे।
जुर्मा भाई जुर्माना हम क्यों पे करें, पढ़ के दिखाएं ना, पढ़ के दिखाएं वहां।
हाँ तो है ही नहीं ना परमिशन सड़क पे पढ़ने की, जुर्माना है ठीक ठाक।
जुर्माना है और दोबारा पकड़े गए पढ़ते हुए तो जेल है, और जुर्माना भी थोड़ा बहुत नहीं है, जुर्माना इतना हैवी है कि देने में घर बिक जाएगा इनका। क्या बातें करते हैं यार, हमारा हक है। वही बात है ना, जब ये बात करेंगे आप कि वहां अलाउड नहीं है, तब ये संविधान पे आ जाएंगे कि संविधान हमको जो है आप दे देता है कि हम अपनी पूजा पद्धति, हम अपनी जो है वो कर सकते हैं, उसकी हमको स्वतंत्रता है।
हम्म संविधान फला अनुच्छेद हमको ये अधिकार देता है। हम्म।
और जब आप कहेंगे कि भाई फिर संविधान पे चलो, संविधान तो कहता है कि भारत की जो संसद है वो कानून बनाएगी और वो कहेगी कि हम वो सीए भी बना सकती है, वो NRC भी ला सकती है, वो सब कुछ कर सकती है। तो कहेंगे नहीं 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 नहीं, हम तो मजहब के बेसिस पे हो रहा है, नहीं ये तो नबी की शान में गुस्ताखी हो रही है, ये तो जो है मजहब ऐसा है वैसा।
हम्म हम्म हम्म।
फिर तुरंत मजहब पे चले जाएंगे। फिर कहेंगे भाई संविधान भारत सरकार को आज़ादी देता है कि भाई वो सर्वे करा सके और पता कर सके कि कौन सा मंदिर है, कौन सा मस्जिद है। अगर वो मस, अगर मस्जिद के नीचे मंदिर हो तो सरकार उसको जो है तोड़ के गिरा दे और उसके ऊपर जो है मंदिर बनवा दे।
अभी अभी हुआ ना सर,
तब कहेंगे नहीं मस्जिद शहीद कर दी, मस्जिद जो है वो शहीद कर दी, हमारे मजहब, हमारे जो रिलीजियस राइट्स हैं उनका जो है ये हनन हो रहा है इस देश में।
रिलीजियस राइट समझो आप बहुत साल है ना सर, जहाँ हम लोग गए थे लास्ट टाइम, उस पर कोर्ट ने सर्वे का आदेश दे दिया है।
हम्म
वो तो हमने देखा ही है बहुत कि वो हिंदू स्ट्रक्चर ही है, जबरन उस पर नमाज पढ़ रहे हैं और कोर्ट ने ये तय करने के लिए सर्वे का आदेश दे दिया कि वो मंदिर है कि मस्जिद है।
हम्म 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 हम्म
इसको रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट चले गए। अरे भाई तय हो जाने दो ना, अगर तुमको लगता है कि वो मस्जिद है, इबादत गाह है तुम्हारी, तो वो तय हो जाएगा ऐसा ही सर्वे में।
हम्म हम्म
तो रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए
मक्कारी भाई सर्वे क्यों रोकने जाते हैं?
क्योंकि उनको पता है।
ये आए, मैं इनवाइट करता हूं, ये जाए और सोमनाथ के मंदिर को क्लेम करें कि ये मस्जिद थी और सर्वे का डिमांड करें और कोर्ट सर्वे ऑर्डर कर दे।
हम्म।
एक हिंदू इस देश में नहीं होगा जिसका विरोध करेगा। किसी भी मंदिर के ऊपर जिनको लगता है कि ये मंदिर नहीं थी, ये मस्जिद थी, मस्जिद तोड़ के मंदिर बनी है, उसका सर्वे डिमांड कर लेंगे, कोई हिंदू विरोध नहीं करेगा, क्योंकि हमको पता है कि वो मंदिर ही है और इनको भी पता है कि वो मंदिर ही है, इसलिए विरोध करते हैं।
इसलिए विरोध करने पहुंच जाते।
हमारे उनके बीच में यही फर्क है। हमने भोजशाला में ग्राउंड रिपोर्ट भी की, हमने उसके ऊपर वहाँ बैठ के चर्चा भी की थी, ठीक है। आप अपनी आंखों से देख के आए, हमने अपने व्यूअर्स को उस वीडियो में दिखाया था कि भोजशाला जो है उसका हमने
वरा वराह के <laughs> वराह की जो स्ट्रक्चर है वो केरा गया है उस पर आकृति उनकी।
हाँ हाँ आप बताइए, मतलब कौन दुनिया की कौन सी मस्जिद है जहाँ पे वराह भगवान जो कि एक जो है सुअर का जो है मुख उनका होता है, कोई दुनिया की मस्जिद हो सकती है जहाँ पे वराह अवतार की मूर्ति हो?
<laughs>
हा? लेकिन वो है, जिद है। तो आपको वो यहाँ भी मारेंगे, बाहर भी मारेंगे, आपको हर जगह तंग करेंगे। आप हो रहे हैं, आप गिव अप कर रहे हैं कि यार इंटरनेशनल प्रेशर आ जाता है, यार डिप्लोमेटिक प्रेशर आ जाता है। आप इन सबको बुला कर एक बार बिठा करके समझाएं ना कि भाई साहब आप हमारा प्रेशर लेते हो क्या?
हम्म।
आप हमारा प्रेशर तो नहीं लेते, हम आपका प्रेशर क्यों लें?
कहते हैं कि अरे वो तेल देना बंद कर देंगे, तो तेल फुकट में देते हैं, फ्री में देते हैं तेल, पैसा लेके देते हैं, ठीक है। और खाने के लिए, अनाज के लिए हमारे ऊपर डिपेंडेंट है। खाने को नहीं होगा ना तो तेल नहीं पिएंगे, तेल पी के नहीं रहेंगे। खाने को अनाज चाहिए वो भारत से ही जाता है, सब्जियां चाहिए वो भारत से ही जाती हैं, फल चाहिए वो भारत से ही जाते हैं। और जितनी रिक्वायरमेंट है ना वो कोई और देश पूरी नहीं कर पाएगा बिना भारत के।
हम्म।
तो ये तमाशा बंद कर दें और ये जो उम्मत का जो भूत भारत के मुसलमानों पे चढ़ा हुआ है ये उतार दे। उम्मत वगैरह कुछ नहीं है। उम्मत होती, उम्मत कितनी बार दुनिया में यार झूठी साबित हुई है।
हम्म।
बांग्लादेश बना, साथ में क्यों नहीं रहे?
साथ में नहीं रह पाए। अभी वहाँ बलोचों का वो चल रहा है।
बलोच अलग लड़ रहे हैं, afghanistan के अंदर इतनी सारी सिविल वॉर चल रही है, ठीक है, पश्तून उज़्बेक से लड़ रहे हैं, उज़्बेक चेचन से लड़ रहा है, सब आपस में एक दूसरे से लड़ रहे हैं। और इतनी उम्मत है तो चले ठीक, आप ये कह बंगालियों की भाषा अलग थी, संस्कृति अलग थी, पाकिस्तानी जो पंजाबी उनकी भाषा संस्कृति अलग थी, तो जो अरब मुसलमान है, अरब मुसलमान जो सऊदी अरब वाला हो, यूएई वाला हो, कतर वाला हो, कुवैत हो, ओमान हो, मिस्र हो, सीरिया हो, जॉर्डन हो, लेबनान हो, इन सब की तो भाषा भी एक है, इनका कल्चर भी एक है, खाना पीना कपड़ा भी एक है।
मज़हब तो एक क्यों नहीं मर्ज होके एक हो जाते।
क्यों एक मुल्क नहीं बना लेते? उम्मत है ना, बना ले एक मुल्क। एक साथ रहने के लिए भारत भारत से सीखें। Kashmir में रहने वाला कश्मीरी हिंदू और केरल में रहने वाला मलयाली हिंदू, वो अपने आप को एक यूनिट आइडेंटिफाई करता है वो, ठीक है। हमारे यहाँ कोई उम्मत नहीं है, लेकिन सांस्कृतिक रूप से हम इतने रिच हैं कि हम एक दूसरे के साथ आइडेंटिफाई करते हैं।
और सबसे बड़ी चीज़ अपना ये है कि हमारे जो देवी जो शक्तियाँ हैं, जो देवी जिनकी हम इबादत करते हैं, पूजा करते हैं, किसी आम इंसान की तो इतनी औकात नहीं है कि वो उनका अपमान कर सके। तो हमारे यहाँ इस तरह का कॉन्सेप्ट भी नहीं है।
यार देखिए, आप सबसे बड़ी चीज़ देखिए ना कि आपके यहाँ एक किताब है, एक किताब है, एक अल्लाह है, एक आखिरी नबी है। आपके यहाँ कोई डाइवर्सिटी नाम की चीज़ नहीं है, यूनिफॉर्मिटी है, ठीक है।
हम्म।
हमारे यहाँ पे तो इतने देवी देवता हैं, इतनी प्रकार की पूजा पद्धतियां हैं, इतने अलग अलग प्रकार के जो है कर्म कांड हैं, लेकिन उसके बाद भी हम एक दूसरे के साथ आइडेंटिफाई करते हैं ना। हम कोई उम्मत का गाना नहीं गाते। हमारी अब केरल में रहने वाला जो मलयाली हिंदू है उसकी पूजा पद्धति और जो कश्मीरी पंडित है उसकी पूजा पद्धति और जो गुजरात में रहने वाला जो गुजराती हिंदू है उसकी पूजा पद्धति, उसका खान पान, और जो बंगाल में रहने वाला हिंदू है उसका खान पान, उसकी पूजा पद्धति 180 डिग्री अपोजिट एक दूसरे से।
बिल्कुल अलग होगी। बिल्कुल अलग है।
और हमारे यहाँ तो भाषाएं हर सौ डेढ़ सौ किलोमीटर में बदल जाती हैं, हजारों लाखों टाइप के तो कल्चर और लैंग्वेजेस, सब लैंग्वेजेस, डायलेक्ट्स और लिपियां हमारे देश में है, लेकिन हम आइडेंटिफाई करते हैं एक भारतीय के तौर पे, सनातनी के तौर पे, ठीक। आपकी भाषा एक, खुदा एक, पैगंबर एक, किताब एक, सब कुछ एक है, तो बना के रह लें। तो ये उम्मत के बुखार से बाहर निकल जाए, उम्मत के बुखार से बाहर निकलेंगे, अपना भला करेंगे।
इनको ये गलतफहमी कि हमारी उम्मत वाले आएंगे बचाएंगे और उम्मत के साथ हम खड़े होंगे, अफगान के साथ, बांग्लादेशी के साथ, रोहिंग्या के साथ, तो आप ये गलतफहमी है। इन सबको ठीक किया जाएगा, इन सबको वापस भेजा जाएगा, लात मार के निकाला जाएगा इस देश से। और अगर ये ज़्यादा गुंडागर्दी कर रहे हैं तो हुई ना कुटाई, दोबारा होगी। और आपको जितना रोना है रो लीजिए, जितना चीखना है चीख लीजिए, हिंदू इस देश में अब मार खा के नहीं रहेगा, न तुम्हारी मार खाएगा, न अरबों की खाएगा, न अफगानों की खाएगा, न किसी बांग्लादेशी की खाएगा, न किसी रोहिंग्या की खाएगा। अब ये नया भारत है। मोदी जी ने कहा था ना, ये घर में घुस के मारेंगे, तो हम तो घर में घुस के मारना शुरू कर दिया और आप हमारे घर में घुस के हमको मारेंगे और हम बर्दाश्त करेंगे? भूल जाइए।